Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, cds 2 2021 notification out हो चुका है एंड जो नहीं जानते हैं कि cds क्या है तो मैं आपको बता दूं, cds means common defence service examination. Defence में आपको इसमें जॉब मिलती है ऑफिसर्स रैंक के लिए, ठीक है। सो, ये साल में दो बार कंडक्ट कराया जाता है। सो फर्स्ट इसका पहले ही निकल चुका था एंड सेकंड का NOTIFICATION out हो चुका है और इसकी जो एग्जामिनेशन डेट रहेगी वो 14 नवंबर 2021 रहेगी। इसके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई करते हैं, male and female both candidate यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब ये जो एग्जाम है इसके थ्रू आप I M A means Indian Military Academy, I N A Indian Naval Academy, Air Force Academy and Officers Training Academy के लिए एलिजिबल होते हैं। यहाँ पर आपकी पोस्टिंग या ज्वाइनिंग होती है, ठीक है। अब इसके लिए जो सर्विस रहती है कमीशन, अगर हम देखें तो short service commission and permanent commission बहुत के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकेंगे। सो, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या रहेगी वो हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसका NOTIFICATION link मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगी। अप्लाई करने से पहले फुली डिटेल NOTIFICATION चेक कीजिएगा। बेसिक पॉइंट हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, चलिए NOTIFICATION देखते हैं। ये आप NOTIFICATION देख रहे हैं 4/8/2021। आज ये यूपीएससी की तरफ से, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से cds notification out किया गया है। एंड यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। यूपीएससी की ऑफिशियल साइट से जाकर के आप cds 2 के लिए अगर एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे ऑनलाइन। ओके, अब हम यहाँ पर देखेंगे कि टोटल वैकेंसीज कितनी है। तो इसके लिए जो टोटल वैकेंसीज हैं वो हैं three three nine, three hundred, three hundred thirty nine, तीन सौ उनतालीस टोटल वैकेंसीज हैं। एंड इसके लिए जो अप्लाई करेंगे हम डेट और देख लेते हैं। अप्लाई करने के लिए 4 अगस्त से लेकर के 24 अगस्त तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे इसमें टोटल वैकेंसीज। तो अगर हम बात करें आईएमए की, इंडियन मिलिट्री एकेडमी में है 100, आईएनए के लिए है 22, एयरफोर्स के लिए है 32 and Officers Training Academy Chennai Madras SSC main के लिए है 169 and Officers Training Academy Chennai के लिए 16 है ये एसएससी वुमेन, इसमें अप्लाई करेंगे शॉर्ट सर्विस कमीशन पर, ठीक है। अब हम देखेंगे यहाँ पर एज लिमिट क्या रहती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। तो इसमें एज है, अगर आईएमए के लिए अप्लाई करते हैं तो अनमेरिड मेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। सेकेंड जुलाई 1998 से फर्स्ट जुलाई 2003 तक आपका बर्थ डेट होना चाहिए, मींस 19 टू 24 एज रखी गई है। आईएनए के लिए भी सेम है 19 टू 24। एयरफोर्स अकेडमी के लिए अप्लाई करेंगे तो इसके लिए 20 टू 24 ईयर है। वन जुलाई सॉरी सेकेंड जुलाई 1998 से फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड टू तक आपका बर्थ डेट होना चाहिए। फॉर ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी के लिए सेकेंड जुलाई 1997 से फर्स्ट जुलाई 2003 तक बर्थ डेट होना चाहिए।
ओके, अब short service commission and permanent commission क्या हैं इस पर मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी। वैसे इसमें परमानेंट कमीशन में आपका जो भी पूरी सर्विस रहती है एंड शॉर्ट सर्विस कमीशन में इंडियन आर्मी में अगर आप करते हैं तो टेन डेज रहती है और इसको फोर ईयर आपका एक्सटेंड भी किया जा सकता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो आईएमए के लिए एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। आईएनए के लिए इंजीनियरिंग में अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, डिग्री ली हुई है, आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। और एयर फोर्स के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप डिग्री आपके पास है किसी भी स्ट्रीम से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ साइड से होना चाहिए एंड या फिर आपने इंजीनियरिंग में डिग्री ली हुई हो। इसके बाद हम देखें कि इसके लिए फाइनल जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में है वो एलिजिबल रहेंगे, तो यस फाइनल ईयर स्टूडेंट भी कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फीस देखेंगे 200 एप्लीकेशन फ़ीस है जो कि जनरल कैटेगरीज के लिए है और जो फीमेल कैंडिडेट हैं एंड एससी और एसटी कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी होगी। एग्जामिनेशन होगा, रिटन एग्जामिनेशन, उसके बाद SSB medical test and training letter होगा। किस तरह से होगा वो पूरा सिलेबस जो है, पैटर्न जो है वो आपको notification में मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर चेक भी कर सकते हैं। एक मिनट, आप यहाँ पर लास्ट में दिया गया है पूरा सिलेबस पैटर्न, सो आप चेक कर लीजिएगा। और हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी, सो केयरफुली आपको आंसर देना होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पर आप एग्जामिनेशन सेंटर देख रहे हैं, ऑल इंडिया में आपके एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ रहेंगे, सो notification में आप क्लियर कर लीजिएगा। सभी स्टेट्स में यहाँ पर आप देख सकते हैं, सभी स्टेट्स में एग्जामिनेशन सेंटर रखे गए हैं लगभग। सो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा, इंडियन सिटीज़न इसमें अप्लाई कर सकेंगे। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो, पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.